तो अभी कुछ लोग जुड़ गए हैं और प्रकास प्रोहिद जी कैसे हैं सर हलो गुर्प्रीत सिंदू जी है नमस्कार जी प्रकास प्रोहिद जी कह रहे हैं कैसे हैं मैं बहुत अच्छा हूँ प्रकास जी केदारनात जी है और गुर्पीत सिंदू है सर XRP के भी बताना हाँ बिल्कुल मैं कोशिश करूँगा जितनी ज्यादा से ज्यादा आपको बता सकूँ आपके कुश्चन का आंसर भी मैं लोगा और सबसे पहले मैं बात करता हूँ Bitcoin के price के बारे में क्योंकि Bitcoin जो है इस समय आप देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा बूम पर है Bitcoin आप देख रहे होंगे की 12,712 पर चल रहा था पहुँच गया है और थोड़ा सा उसने अभी correction लिया 12,725 तीस तक पहुँच गया था लेकिन थोड़ा सा correction लेकर वो नीचे आया है भी 12,711 के आसपास और इतना बड़ा बूम क्यों आया इसके पीछे क्या reason है ये बात करेंगे और आपको Bitcoin के बारे में बताएं कि इसका जो resistance लेविल है वो 12,200 के आसपास बन रहा था और जब इसने ये cross किया 200,200 का cross किया तो आप देख रहे होंगे कि Bitcoin जो है वो 12,700 के आसपास पहुंच किया है Bitcoin का जो पिछले साल जो movement था वो गया था करीवन 13,000 मैं भी आपको दिखा देता हूँ वो करीवन 13,800 पे गया था यहाँ देख सकते हैं आप 13,800 पे अगर Bitcoin क्रोस कर देता है तो बहुत ही जल्दी Bitcoin जो है वो 20,000 डॉलर तक भी टच कर सकता है मैंने पहले बहुत सारी वीडियो में मैंने बताया है और आप लोगों को याद होगा अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं तो मैंने कहा था कि Bitcoin जो है वो दिसंबर तक 15,000 डॉलर से लेकर 20,000 डॉलर के बीच में कहीं भी पहुँच सकता है और अगर ये 20,000 डॉलर पहुच गया तो ये Bitcoin जो है वो 14,000 का आराम से हो जाएगा तो आप देख रहे होंगे कि Bitcoin की position क्या है और यहां मैं अभी dominance level दिखा रहा हूँ Bitcoin का dominance level भी बहुत बढ़ गया है अभी 62% चल रहा है 62.21 और मैंने हमेशा कहा है कि जब भी dominance बढ़ेगा Bitcoin का तो altcoin जो है वो movement नहीं करेंगे altcoin में movement नहीं आएगा तो आप देख रहे होंगे कि Bitcoin का dominance जो है वो अभी 62.22 चल रहा है और 62.22 पे चलने के कारण जो आप देख रहे हैं कि अभी बुलकुल भी जो है movement जो है अर्ट में नहीं है trading जो है वो अभी बुलकुल फाइदेवन नहीं है तो यह सारी चीजें थी Bitcoin के बारे में और मैं बात लेता हूँ कि वो क्या खबरे हैं जो Bitcoin को इतना आगे move करके लेके गई हैं इसके पीछे दो तीन बहुत ही खास खबरे हैं एक खबर जो है वो IMF की तरफ से है International Monetary Fund की तरफ से दूसरी खबर जो है वो PayPal की तरफ से है तो IMF की जो खबर है वो मैं बात में लूँगा पहले लूँगा PayPal की खबर और आप लोगों को पता होगा कि PayPal जो है वो बर्ड की बहुत बड़ी payment system है PayPal जितने भी international payment होते हैं बड़े-बड़े international industrialist जो payment करते हैं बड़े-बड़े और जो corporate house जो है वो payment करते हैं जितने भी बड़े-बड़े payment होते हैं वो सारे payment PayPal की थ्रो होते हैं PayPal को बहुत लोग यूज़ करते हैं international payment के लिए और दोस्तों उसी का एक subsidy wallet है जो छोटे-मोटे payments में काम में आता है उसका नाम है उसका नाम है Benom तो उसका जो नाम जो मैं बता रहा हूँ Benmo करके है Sorry Benmo तो Benmo जो है उसका एक subsidy उसकी existing concern है जिसको उन्होंने acquire कर लिया था PayPal ने अभी कुछ दूनों पहले तो जो खबर आ रही है सबसे बड़ी वो ये है कि PayPal जो है बहुत ही जल्दी अपने wallet में cryptocurrency के लिए सुधाय प्रवाइट कर देगा payment को लेने देने के लिए cryptocurrency का wallet उसमें integrate कर देगा मतलब सुधाय वो आपको मिलनी सुरू हो जाएंगे तो ये एक बहुत बड़ी खबर है पूरे bird के लिए और उसमें अभी जो नाम आ रहा है वो करीबन चार cryptocurrency का आ रहा है पेपाल की तरफ से और मैं आपको बताऊं कि cable USA में 26 million इसके जो है वो ग्रहाक है जो इसमें काम कर रहे है इसके customer है 26 million जो है वो cable USA में है और bird में तो करीवन इसके 222 के आसपास इसके जो है वो customer है 222 million customer है तो इतने सारे लोगों में जब यह चीजें सुधाएं पहुचेंगी तो आप सोच सकते हैं कि क्या position बनेगी crypto currency की तो यह एक बहुत बड़ी ख़बर है crypto currency के लिए और दूसरी ख़बर जो है वो IMF की तरफ से है IMF की मैं आपको खबर दूँ कि international monetary fund जो monetary करता है international जितने भी fund है बैंकों के उसको तो इसका जो मुक्याला है वो Washington DC में है और international monetary fund ने एक meeting organize की थी जो उनके chair person है और director है उन्होंने और उस meeting में जो बात कही गई वो यह कहा गया कि जो international payment है उनको उनको जो है वो CVDC CVDC मतलब जो Central Bank of Digital Currency Central Bank Digital Currency जो है उसके द्वारा इसको पोटसाहित किया जाए इसको बढ़ावा दिया जाए दोस्तों मैं आपको बताऊं कि जो Central Bank Digital Currency है CVDC जो है बहुत सारे देश इसको अपनाने के लिए तैयार है जैसे मैंने आप अगर मेरा वीडियो देखते होंगे तो मैंने आपको बताया था कि चाइना भी अपनी CVDC लेकर आ रहा है और कनाडा भी अपनी CVDC लेकर आ रहा है बहुत सारे जो countries हैं और उसकी जो Central Banks हैं वो अपनी अपनी Digital Currency लेकर आ रही है और Digital Currency अपनी अपनी लेकर आ रही है उसकी बज़य यह है कि जितने भी International Payment हैं उनको वो सुब्धा जनक बनाना चाहती हैं उनको वो Easy Going Process में ले दाना चाहती है तो यह जो है अगर Digital Currency इस तरीके की बढ़ेगी तो स्वभाविक है कि अगर Centralized Digital Currency आगे बढ़ेगी तो Decentralized Cryptocurrency भी आगे बढ़ेगी उसका भी बहुत बड़ा Impact जो है वो Cryptocurrency और Bitcoin पे पढ़ेगा दोस्तों तो यह जो ख़बर है यह बहुत बड़ी ख़बर है CVDC की IMF International Monetary Fund की और PayPal की दूसरी ख़बर तीसरी ख़बर जो है वो भी बहुत अच्छी है वो मैं बताऊँ वो है Switzerland की तरफ से और आपको बताऊँ कि Switzerland में क्या हो रहा है कि वहां के होटल जो है बड़े-बड़े होटल है 5-star होटल है वो अपने होटल के परिसर में ATM लगा रहे है Bitcoin ATM लगा रहे बहुत बड़े-बड़े तो अभी एक ख़बर जो बन रही थी वो ये थी कि वहाँ एक होटल है जिसका नाम है Dolder Grand Dolder Grand में वहाँ अभी एक ATM लगा है जिसमें आप क्रप्टो करेंसी की खरीद फरोप्ट कर सकते है तो ये एक बहुत बड़ी ख़बर बनती है क्योंकि Switzerland जैसे आपको बतायता बहुत ही friendly है Bitcoin और Ethereum और जितनी भी क्रप्टो करेंसी है उन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा friendly है तो वहाँ अगर ATM लगते हैं और भी जितने भी वहाँ और भी बहुत सारे होटल है जिसमें इससरी के किस्वदाय प्रतान की जा रही है ये तो सुरुआत है तो ये भी एक बहुत बड़ी ख़बर है कि किस तरीके से Bitcoin और Cryptocurrency का जो है वो क्रेज लोगों में बढ़ रहा है दोस्तों दूसरी बात मैं ये कहूंगा कि एक हमारे Micro Investor है Mr. Dan Tapiro आप Twitter पर जाके इनके tweet देख सकते हैं ये बहुत बड़े investor है इन्होंने Crypto Adoption के लिए बहुत बड़ी बात की है और उन्होंने कहा है कि आने वाला feature जो है वो gold और crypto के लिए होगा कि आप gold में investment करते हैं और crypto में investment करते हैं दूसरी बात उन्होंने एक और कहा है कि Bitcoin की कीमत जो है और crypto currency की कीमत जो है वो अभी बहुत कम है मतलब 12,700 चल रहा है ये बहुत कम है इसकी बज़े ये है कि बहुत सारे देशों में ये survey किया गया कि कितने लोग जो है वहाँ Bitcoin को या crypto currency को जानते हैं तो उसमें सबसे पहले नंबर जो आया वो आया है नाइजेरिया का और नाइजेरिया में मतलब करीवन 1000 से 4000 लोगों पर ये survey किया गया और survey से जो result निकल कर आया वो मैं आपको बता रहा हूँ कि नाइजेरिया में करीवन 32% लोग मतलब 100 में से 32 लोग जो हैं वो crypto currency में काम कर रहे हैं या crypto assets अपने पास रखे हुए हैं दूसरा जो है नाम आता है वियतनाम का जिसमें 21% लोग जो हैं वो crypto में काम कर रहे हैं South Africa का 17% Turkey का 16% Peru का 16% Spain का 10% China का 8% और US का केवल 7% लोग जो हैं वो crypto currency में काम कर रहे हैं और दोस्तों सबसे last में जो नाम आता है वो Japan का आता है आप देख रहे हैं नीचे मैं दिखा रहा हूँ Japan में केवल 4% लोग जो हैं crypto currency को रखे हुए हैं या crypto currency में काम कर रहे हैं तो ये जो है आप इससे ये अंदादे लगा लिजे कि अभी इतनी popular cryptocurrency या bitcoin नहीं हुआ है तो एक अंदार लगाई है कि अगर ये जो है लोगों में popular होता है और जैसे जैसे इसकी चाहप जो है वो बढ़ती है जैसे जैसे demand इसकी बढ़ती है तो bitcoin जो है वो बहुत ही जल्दी 50,000 डॉलर या 100 डॉलर को भी मलब एक लाग डॉलर को भी क्रॉस कर सकता है तो ये एक बहुत बड़ी नहीं है कि गुपता जी बुलकुल हवा में बात मार रहे हैं कि कुछ भी बोल देते हैं 50,000 डॉलर एक लाग डॉलर कुछ भी हो सकता है ऐसा नहीं है ये मैंने जो list दी इसलिए दी कि इन देशों में इतने कम लोग bitcoin को और cryptocurrency को रखे हुए हैं काम कर रहे हैं तो सपोच कर लीजेगा कि जब इनकी percentage बढ़ेगी अगर 50-50% भी लोग वाग काम करने लगे इसमें cryptocurrency और bitcoin में तो आप सोच सकते हैं कि 50,000 डॉलर तो बहुत कम है एक लाग डॉलर भी बहुत कम है पता नहीं कितनी कीमत होगी cryptocurrency की और bitcoin की तो दोस्तों यह खवरें थी में में जो bitcoin के बारे में आ रही थी जिससे अभी आप देख रहे होंगे कि इतना अच्छा movement जो है वो चल रहा है तो मैं आपको बताऊं कि कुछ लोगों के question answer ले ले लेता हूं जल्दी-जल्दी क्योंकि बहुत लंबा मुझे सेशन नहीं करना है लंबा सेशन में लोग जल्दी बोर हो जाते हैं तो पहला question लेता हूं मैं आपको पेपाल रिस्टिक्ट टारेक ट्रांजेक्शन सो हाव वी केन यूज यह कह रहे हैं धनू धनू जी आपको बताऊं इसलिए यह मैंने खबर दी थी कि पेपाल ने पहले रिस्टिक्ट किया था पेमेंट को अभी भी पेमेंट नहीं कर रहा है लेकिन यह जो खबर रही है 2021 से मिड में मतलब सेकेंड क्वार्टर में चालो हो जाएगा पेपाल का बिटकोईन और अल्टकोईन में क्रिप्टो करणसी में काम करना बहुत ही जल्दी तो यह बहुत अजल्दी आपको सामने आ जाएगा और यह जो इंप्लिमेंटेशन है यह सबसे पहले यूएस में होगा उसके बाद जो है वो आल ओवर वर्ड आपको इंप्लिमेंट होके दीखेगा तो सबसे पहले 2021 में यह यूएस में शुरू करेंगे दूसरी मैं ले लेता हूँ आपका सर लाइट कोईन पर एक वीडियो बनाईए बिल्कुल बनाएंगे लाइट कोईन एक बहुत अच्छा कोईन है तो इस पर वीडियो बनाना एक बनता है तो मैं बनाऊंगा जरूर इसको जैसे ही टाइम मिलता है और अभी ऐसा कोई बहु अभी अभी तीन दिन हुए है उसको चालू हुए तो आप दोड के उसमें अपनी बीटीसी को डवलू बीटीसी में बदल कर मतला रैब बीटीसी के लिए उपर बना हुआ है वो प्रोग्राम पूरा और अभी उसमें बहुत कम बिटकॉइन है मुश्कल से एक सो असी एक सो एक सो सतर एक सो सी बिटकॉइन होंगे उसमें आप इन्वेस्ट कर दीजिएगा आपके भविस्ट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि आप बात में मुझसे कहेंगे गुप्ता जी आपने हमें पहले नहीं बता है गांदी जी में जैसे गांदी जी का जो पहला होट्रेक् यह थे जिसमें आज हमारे पास सौ से ऊपर मतलब कभी करीवन सवा सो इथेरियम उसमें हो चुके हैं और हमने यह जो नया कॉंट्रेक्ट है तीन दिन में करीवन पचास जार रुपे हमने इसमें अर्ण कर लिये हैं यह भी मैं आपको बताओं तो यह बहुत अच्छा मौक बढ़ाया है उन्होंने पिछला प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है यह प्रोजेक्ट भी उनका बहुत अच्छा है तो अगर आप स्कैम होने से बचना चाहते हैं तो आप आराम से जाके उसमें इन्वेस्ट करें और आप देखें कि जैसे-जैसे लोग उसमें ग्रो करेंग कुछ भी हो सकते हैं तो यह बहुत इंपोर्टेंट खबर थी जो मैंने आपको दी क्योंकि आप कहेंगे कि सर आपने हमें टाइम से नहीं बताया तो अभी लिंक फॉर गांदी जी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है आप उस लिंक में जाके बात कर सकते हैं तो एक क्युश्चन है क्याए डू यू दिन्र भाट गालों गांगा बहूं आप काफी लंबा लैब स्टैय को या सतटड़े वाइशन करें। जिससे आप लोग काफी सारे लोग जुर सके तो इसके साथ ही विदा चाहते हैं आपसे नमस्कार जैहिन